आज बनाएँगे हरे मटर और गेहूँ के आटे का बना बहुत ही हेल्दी और टेस्टी क्रिस्पी सा नाश्ता, जिसे बनाना बहुत आसान है। आप इस नाश्ते को बनाने के बाद पाँच से छः दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। ये नाश्ता बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो चलिए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी हम शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप गेहूँ का आटा, जिससे घर में हम रोटी बनाते हैं। आप गेहूँ के आटे के बजाय आप यहाँ आधा कप मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आप मैदा खाना पसंद करते हैं तो। अब इसी कप से यानी कि आधा कप हम इसमें डाल देंगे सूजी और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो आप यहाँ चार चम्मच दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और अब आगे बढ़ते हैं, एक मिक्सर का जार ले लेंगे, इसमें डालेंगे एक प्याज इस तरीके से मोटे मोटे कट करके। इसमें डाल देंगे हरी मिर्ची तो, तो मैं यहाँ दो हरी मिर्च को इस तरीके से तोड़ के डाल रही हूँ। आधा छोटा चम्मच सौंफ डालेंगे। इस नाश्ते में आप सौंफ ज़रूर डालिएगा, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कट करके अदरक डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। इस नाश्ते को आज हम बना रहे हैं हरे मटर से। तो देखिए मैं यहाँ एक कप कच्चा हरे मटर ले रही हूँ और इसे सबसे पहले मिक्सर के जार में डाल देंगे और बिना पानी डाले हुए इसको हमें पीसना है। तो पीसने के लिए आप बिना पानी डाले हुए इसको हम बस दरदरा सा पीस करके तैयार करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से हरा मटर जो है ना पीस करके रेडी हो जाएगा। हरे मटर के साथ भी प्याज का छोटा छोटा सा टुकड़ा हो जाता है जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब चलिए हरा मटर पीस चुका है तो अब हरे मटर को भी हम डाल लेंगे इसी वाले बाउल में, यानी कि जिसमें हम सूजी और गेहूँ के आटे निकाल करके रखे हुए थे। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, यानी कि चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो यहाँ लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे गरम मसाला और स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। अब पानी की बारी आती है तो मैं यहाँ एक कप पानी ले रही हूँ। आधा कप गेहूँ का आटा और आधा कप सूजी मिला करके एक कप हुआ तो आप इसी अंदाज़ा से एक कप पानी डाल लें। इससे ज़्यादा हमें पानी की आवश्यकता नहीं होगी तो एक कप पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। और देखिए बैटर जो है बन करके रेडी हो चुका है। इतना ही गाढ़ा आप बैटर बना करके रेडी कीजिएगा। पानी की क्वांटिटी आप हिसाब से रखें, यानी कि एक कप ही हमें पानी डालना है तो बैटर आपका अच्छा बन करके तैयार हो जाएगा। अब चलिए नाश्ता बनाने के लिए मैं इस तरीके का स्क्वायर शेप का केक टिन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप, आपके पास ऐसा बर्तन है तो आप इस बर्तन में बना लें। अगर आपके पास ऐसा बर्तन नहीं है तो किसी भी बर्तन में आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। सबसे पहले बर्तन में थोड़ा सा तेल लगा लें ताकि नाश्ता बनने के बाद अच्छे तरीके से निकल जाए और बैटर को डालने के बाद बैटर को हम चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला देंगे। कढ़ाई में देखिए मैं यहाँ दो कप पानी डाली हूँ। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा एक स्टैंड डाल देंगे। अगर आपके पास ऐसा स्टैंड नहीं है तो कोई भी छोटी सी कटोरी रख ले। इसके बीच में हम रख देंगे केक टिन और बस इसे ऊपर से ढक करके हम इसे 10 मिनट में हाई फ्लेम गैस का फ्लेम करते हुए हम इसे अच्छे तरीके से स्टीम करेंगे।
देखिए, मैं इसे 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे स्टीम कर ली हूँ। एक टूथपिक डाल के देखें या फिर चाकू अगर क्लीन निकले तो समझ जाइए कि अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए बस ठंडा हो जाने देंगे। देखिए, नाश्ता जो है पहले से ठंडा हो चुका है तो ठंडा होने के बाद हम इसे बिल्कुल भी डीमोल्ड नहीं करेंगे। बस इसी केक टिन में हम इस नाश्ते का शेप काट करके रेडी करेंगे। देखिए, मैं इस तरीके से लंबे लंबे शेप में काट रही हूँ। आप चाहें तो छोटे छोटे इसके पीसेस भी काट करके रेडी कर सकते हैं। आपको जैसे पसंद हो उस तरीके से आप इसे काट लें। और देखिए कितने आसानी तरीके से ये केक टिन से बाहर निकल जाता है, नाश्ता बिल्कुल भी टूटता नहीं है, बहुत ही अच्छे तरीके से ये नाश्ता बन जाता है। और देखिए मैं इसी तरीके से सारे नाश्ते को बना करके रेडी कर ली हूँ। अब देखिए अगर आपको इसे स्टोर करना है तो आप इसे एक किसी भी एयर टाइट कंटेनर में पाँच से छः दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। देखिए, मैं इसका बहुत ही बड़ा बड़ा सा पीस काटी थी तो बस इसको इस तरीके से डिमोल्ड करने के बाद मैं इसके पतले पतले से जो ना शेप काट करके रेडी कर ले रही हूँ, यानी कि नाश्ते को इस तरीके से पतले पतले काट करके रेडी कर लूँगी। अब चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। तो मैं इसे फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, यानी कि पैन में थोड़ा सा तेल डाल करके आप इसे सेलो फ्राई कर लें। इसे फ्राई करने के लिए सबसे पहले तेल को आप अच्छे तरीके से गर्म कर लें। ठंडे तेल में आप इसे बिल्कुल भी ना फ्राई करें, नहीं तो यह नाश्ता बहुत ज़्यादा ऑयली बनता है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा एक एक करके सारे नाश्ते को डाल देंगे और बस उलट पुलट करते हुए गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इसे हम अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। अगर आप इस नाश्ते को हेल्दी तौर पे बनाना चाहते हैं तो बस जैसे ही हम नाश्ते को स्टीम किया है ना तो बस स्टीम करने के बाद ही आप इस नाश्ते को सर्व कर सकते हैं किसी भी चटनी के साथ। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और देखिए इसी तरीके से करते हुए मैं सारे नाश्ते को जो है फ्राई कर ली हूँ। नाश्ते का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, नाश्ता ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो चुका है। तो बस अब इसे किसी भी छन्नी में हम निकाल लेंगे। नाश्ते को निकालने के बाद बचा हुआ सारे नाश्ते को मैं इसी तेल में डाल करके फ्राई कर लूँगी। तो इस ठंड में अगर आपके घर में भी हरे मटर है तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। और देखिए नाश्ता जो है हमारा बन करके रेडी हो चुका है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ऊपर से एकदम क्रिस्पी होता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनता है। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि रेसिपी कैसी लगी।